महाराश्ट और गुजरात में आॉक्सीजन और रेमडे सिविर की मांग बढ़ने के बाद मद्यप्रदेश में भी हालात चिंता जनक हो चले हैं मद्यप्रदेश की बात करें तो मद्यप्रदेश में इस वक्त कोरुना संक्रमन की जो लहर है काफी तेज होती जा रही है उसके बावजूद भी जो लोग हैं सोशल लिस्टेंसिंग और मास्क लगाने का पालन फिलहाल करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं काफी इस्तिती खराब हो चुकी है इंदोर के अधिकतर जो अस्पताल हैं वो पूरे भर चुके हैं बेड की कमी होती जा रही है और जिला प्रशाषन भी लगातार कोशिश कर रहा है कि जिस प्रकार से भी हो लोगों को जल से जल्द अच्छी सुविधा यहां पर मिले ताकि उनका इलाज हो सके लेकिन बावजुद उसके जिस प्रकार से मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है उससे जिलाप्रशाशन की चिंताएं बढ़ चुकी है इंदोर में जिस प्रकार से अभी बेड की हालत काफी चिंतजनक है लेकिन फिलाल जो जिला प्रशाशन है कहीं न कहीं व्यवस्था में लगा हुआ है अस्थाई अस्पताल की बाद भी होती जा रही है लेकिन फिलाल अस्ताई अस्पताल के लिए यहाँ पर स्टाफ मोजूद नहीं है ऑक्सिजन और रेम्रेसिवर इंजेक्शन है उसको लेकर काफी यहाँ पर हालत खराब पड़ी है क्योंकि जिस प्रकार से देखा जाये तो अस्पतालों में कोरोना संक्रमन के जो गंभीर मरीज हैं उनको ऑक्सिजन की जरुरत काफी लगती है उसी के साथ जो रेम्रेसिवर इंजेक्शन है उसकी भी जरुरत उनको लगती है लेकिन लगातार जो है इसका संकट बढ़ता जा रहा है लगातार प्रदेश सरकार इस संकट से जूज रही है लेकिन कहीं न कहीं इंदोर जिला प्रशाशन और यहां के जो इंदोर जिला प्रशाशन के जो अधिकारी हैं वह इस कोशिच में लगे हैं कि जल्द से जल्द इं गड़ और महराश्ट की जो बॉर्डर है उनको सील करने के बाद वहां से अब किसी प्रकार की आवाज ही नहीं की जा रही है। और भोपाल इस प्रकार के जितने भी शहर हैं वहाँ पर इस्ति चिंता जनक बनीवी है ओक्सिजन और इंजेक्शन और दवाईयों से हम फिलहाल जूसते नजर आ रहे हैं हमारा MP News के माद्दम से हम आपसे एक यही अप्पिल करना चाहते हैं कि आपके परिवार की सुरक्षा के लिए आपके देश और आपके समाज की सुरक्षा के लिए आपके शहर की सुरक्षा के लिए आपको मास्क बहुत जरूरी लगाना है आप मास्क लगाएंगे तो तकरीबन आप 50% कोरोना संक्रमन से बचने की उमीद रख पाएंगे सोशल डिस्टेंसिंग पालन करेंगे हाँ सेनेटाइज करेंगे और जरूरी ना हो तो घरों से बाहर ना निकलें ज़्यादा चर जो भीड़वार वाले इलाके हैं जो मार्केट जहां पर ज़्यादा भीड़ रहती है उस मार्केट में ना जाएं अगर कोई मास्क पहिना हुआ आपको नहीं दिखता हुआ है तो उसको आप टोंकें उसको मास्क पिनाएं बोले आप मास्क पहनें क्योंकि अभी विलाल में आपके पास एक ही सबसबड़ हत्यार है आपके चहरे पे लगा हुआ वो मास्क इन दोर से MP News के लिए धर्मेंद्र यादों की रिपोर्ट MP की नफस MP का हाथ मज़प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ लगातार खबरों के लिए सबस्क्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल MP News TV लेटिस्ट अपडेट्स के लिए लेपल आइकन दबाना जरा भी नफूझे